हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं Hyundai Creta के बारे में। अपने सेगमेंट की मिड साइज एसयूवी है, सीधे कंपटीशन देती है किया सेल्टॉस, ग्रैंड विटारा जैसी गाड़ियों को। स्टार्टिंग प्राइस की बात करें तो दस लाख सत्तानवे हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है बीस लाख पंद्रह हज़ार एक्स शोरूम तक। और अभी आपके सामने क्रेटा का second top S X tech variant खड़ा हुआ है। एक नया वेरिएंट ऐड किया गया facelift आने के बाद। इसके अंदर जो वेरिएंट आते हैं E, E X, S, S optional, S X, S X tech और एस एक्स ऑप्शनल जैसे variant. And S X tech में एस एक्स के ऊपर दो चीज़ें ऐड हो जाती हैं, एक तो Adas और एक बोस का साउंड सिस्टम। तो यहाँ पे देख लीजिए, आपको नीचे मिल जाता है रडार Adas का और ऊपर आपको मिलेगा कैमरा मीट शीट के ऊपर। तो ये हो गया Adas और अंदर आपको इंटीरियर में बोस का साउंड सिस्टम देखने को मिल जाएगा एस एक्स टेक के अंदर। अगर बात की जाए ट्रांसमिशन की तो एस एक्स टेक वेरिएंट के अंदर आपको मैनुअल, आई वी टी ये दो तरह के ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएंगे। वैसे तो क्रेटा के अंदर डी सी टी और ऑटोमेटिक भी आता है। अब बात की जाए इंजन की तो यहाँ पे आपको तीन तरह के इंजन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। 1.5 लीटर का पेट्रोल, 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का डीजल। अभी आप देख रहे हैं 1.5 लीटर पेट्रोल को 115 bhp की पावर और 143 एनएम का टॉर्क निकालता है। पेट्रोल में आराम से 15 से 16 और डीजल में लगभग 20 से 21 तक का माइलेज आप इससे निकाल सकते हैं, आपके ड्राइविंग स्टाइल पे डिपेंड करेगा। यहाँ पे आपको 3 साल और अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है और ऐसे कुछ आपको मिलेगी स्मार्ट लॉक, अनलॉक और बूट अनलॉक का बटन। इस बटन को प्रेस करके रखेंगे तो आपका इंजन भी हो जाएगा स्टार्ट। पीछे आपको मिलती है Hyundai की ब्रांडिंग, जो दूसरी वाली की है वो भी आपको सेम यहाँ पे स्मार्ट की दी जा रही है। अब चलिए बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। तो सेंटर में आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का लोगो, ऐसे कुछ आपको मिलती है पूरी ब्लैक फिनिश में ग्रिल। टॉप एंड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा जैसे फीचर्स मिल जाएंगे और फ्रंट में भी आपको सेंसर्स मिलते हैं। यहाँ पे मिल रहा है आपको Adas और सिल्वर फिनिश में मिलती है आपको स्किड प्लेट, जिसकी वजह से काफ़ी लुक्स मस्कुलर से हो जाते हैं। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो ऊपर आपको कनेक्टिंग डीआरएल मिलेंगे एंड इसी के अंदर आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। नीचे आपको पूरा एलईडी सेटअप मिलेगा और काफ़ी बढ़िया सा इनका थ्रो मिलता है। कोई फॉग लैंप्स अब आपको नहीं मिलेंगे Hyundai Creta के अंदर। जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 190 मिलीमीटर्स का, सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पे दिया जा रहा है। ये तो कि फ्रंट फेस की बात, ये रहा इसका बोनट जो कि अभी रैप कर रखा है। यहाँ पे डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर इसके रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ, रूफ रेल्स और पीछे मिलेगा आपको शार्क फिन एंटीना। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए ऐसे कुछ आपको लुक्स मिलेंगे। सबसे पहले डायमेंशंस बता देता हूँ। तैंतालीस सौ तीस एम एम लेंथ है, सत्रह सौ नब्बे एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ पैंतीस एम एम आपको मिलेगी हाइट। यहाँ पे आपको 17 इंच के डायमंड कट अलॉयस ऑफर की जा रहे हैं Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai के लोगों के साथ में। देखने में काफ़ी अच्छे से लग रहे हैं। अपोलो के आपको यहाँ पर मिलते हैं टायर। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो 215 60 8 17 का देखने को मिल जाएगा। ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह देखने को मिलती है। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर भी देखने को मिल जाता है। पीछे से कोई गाड़ी आएगी तो आपको इंडिकेट करता है। बाकी आप इनको इलेक्ट्रिक भी एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। ये रहा इसके क्रोम डोर हैंडल्स। अगर इसका फ्रंट डैशबोर्ड दिखाऊं तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा, डुअल टोन कलर में, काफ़ी प्रीमियम सा लगता है। एंड इसको आगे भी प्रॉपर कवर करते हैं।
और क्रेटा के चारों पहियों में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, तो ब्रेकिंग काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी। यहाँ से डलवाएंगे आप पेट्रोल और डीजल, 50 लीटर की आपको मिल जाती है टैंक कैपेसिटी। अब बात करते हैं इसके रियर प्रोफाइल की, तो भाई रियर से देख लो काफ़ी शानदार से लुक्स हो चुके हैं। रूफ में आपको बता चुका हूँ panoramic sunroof, roof rails, shark fin antenna, यहाँ पे हेमर शॉप लैम्प, यहाँ पे देखेंगे तो डिफॉगर, यहाँ पे आपको वाइपर की प्लेसमेंट, नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का लोगो, और यहीं की पे आपको मिलती है रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट। अब बात करते हैं इसके टेल लैंप्स की, जो एलईडी रहेंगे कनेक्टिंग है, और इसी के अंदर आपको टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। काफ़ी बढ़िया सुंदर से लगते हैं। नीचे एसएक्स की बैजिंग है, उधर देखेंगे तो आपको क्रेटा की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। नीचे बम्पर की बात की जाए तो यहाँ पे सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट, और यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट, नीचे का suspension setup, exhaust tail pipe आप देख सकते हो। एंड ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलते हैं चार पार्किंग सेंसर्स। और अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे मिलेगा मैग्नेटिक बटन। अगर स्पेस की बात करें तो क्रेटा के अंदर आपको मिलता है 433 लीटर का बूट स्पेस, मतलब अच्छा खासा स्पेस है, आपका लगेज आराम से यहाँ पे आ जाएगा। 60-40 वाली आपको मिलती है यहाँ पे सीट्स, अपने अकॉर्डिंग उनको फोल्ड आप कर सकते हो। नीचे आपको मिलेगी बूट लाइट, एंड इसको ओपन करते हैं भाई तो यहाँ पे आपको मिलेगा स्पेयर व्हील, पूरा टूल किट वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और ये SX Tech variant है, तो यहाँ पे आपको बोस का सब वूफर दिया जा रहा है, 8 स्पीकर्स का आपको प्रीमियम साउंड सिस्टम मिलता है। ऊपर आपको दी जा रही पार्सल ट्रे, और यहाँ से आप इन सीट को फोल्ड कर पाओगे। फैब्रिक की सीट्स आपको मिलेंगी, टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको मिलती है लेदर की सीट्स। अब चलिए इसके बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से चेक करते हैं। तो ये देख लो भाई, chrome door handles black colour के साथ काफ़ी से अच्छे से लगते हैं। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा डुअल टोन कलर में। एंड यहाँ पे आपको मिलता है डोर ओपनर, पाउंडो के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको बोस का स्पीकर, बोस की ब्रांडिंग। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे बॉटल होल्डर, कुछ स्पेस, यहाँ पे प्लास्टिक फिनिश, यहाँ पे आपको मिलती है विंडो कर्टेन्स। रियर कैबिन की बात की जाए तो इतना कुछ लेग रूम, हेडरूम है। पीछे आपको कुशन्स यहाँ पे दिए जा रहे हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और ऊपर आपको मिलती है पैनोरामिक सनरूफ। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो रियर सीट में बैठने के बाद इतना कुछ आपको मिलेगा, नी रूम, लेग रूम देख लो, और स्पेस आपको काफ़ी अच्छा सा मिलता है Hyundai Creta के अंदर। अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी बढ़िया है। अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे रियर एसी वेंट्स, यहाँ पे आपको कुछ स्पेस, टाइप सी के दो चार्जिंग पोर्ट आपको मिलेंगे। और ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, एलईडी लाइट्स, पीछे आपको मिलते हैं दो दो हेडरेस्ट, यहाँ पे आपको कुशन्स मिलेंगे। अब बात करते हैं इसके फ्रंट डैशबोर्ड की, तो ऐसा कुछ आपको मिल जाता है डुअल टोन कलर में, पूरा कनेक्टिंग आपको मिलती है यहाँ पे डिस्प्ले, मतलब टच इंफोटेनमेंट सिस्टम और क्लस्टर, इस टाइम पे आपको सारे कंट्रोल्स मिलेंगे और ऊपर आपको पैनोरामिक सनरूफ। अब चलिए चलते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे, वहाँ पे बैठ के सारी चीज़ें कवर करेंगे। तो ये इसके डोर हैंडल्स रिक्वेस्ट सेंसर के साथ में कीलेस एंट्री आपको मिलेगी। डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिल जाता है डुअल टोन कलर में।
एंड ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको डोर ओपनर, चारों पाउंडों के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक के बटन, यहीं से आप ओ आर एम को फोल्ड एंड एडजस्ट कर सकते हैं। स्पीकर की प्लेसमेंट, बोस की ब्रांडिंग, नीचे आप देखेंगे बॉटल होल्डर्स, कुछ स्पेस, और ऊपर आपको दी जा रही है ट्विटर्स की प्लेसमेंट। और जो आगे वाले हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। और ये रही इसकी फैब्रिक की सीट्स, ये रहा इसका front dashboard dual tone colour में। और सीट देख लीजिए, ऐसी कुछ आपको मिलेंगी। यहाँ से हाइट, यहाँ से रेगलाइन कर सकते हैं। नीचे आपको फ्यूल कैप ओपनर, यहाँ पे manual A B C pedals, bonnet आप यहाँ से खोल सकते हैं। ऊपर की बात की जाए तो इंजन स्टार्ट ऑफ बटन, और यहाँ पे आपको idle start off, traction control, headlight leveller, AC के बैंड्स, ऊपर आपको मिलता है यहाँ पे मैग्नेट। आप चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें कवर करेंगे। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको दिखने वाला है फ्रंट डैशबोर्ड। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका क्लस्टर। तो ये रहा इसकी स्मार्ट की, जिसको हम रखेंगे साइड में। यहाँ पे मिलता है आपको इंजन स्टार्ट एंड स्टॉप बटन। जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो फुली डिजिटल क्लस्टर आपको देखने को मिल जाएगा क्रेटा के अंदर। वेन्यू वाला है सेम यहाँ पे। अगर आप टॉप एंड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा और प्रीमियम मिलता है, थोड़ा सा डिफरेंट। और ये इसका टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। इधर आप देखेंगे तो एक तरफ टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, बीच में एमआईडी, जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। और इसको आप यहाँ से कंट्रोल कर पाओगे। यहाँ से trip A, trip B, mileage, range, TPM, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन यहीं से सब आप देख सकते हैं। बाकी नीचे देखेंगे तो इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज दिया गया है। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की, तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा डीकट शेप में, पूरा लेदर फिनिश के साथ है। यहाँ पे Hyundai की ब्रांडिंग, यहाँ पे मल्टीमीडिया कॉल के सारे कंट्रोल्स, और इधर देखेंगे तो क्रूज कंट्रोल और Adas के बटन आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे वाइपर, इधर आपको हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। अगर इसके एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको मिलता है लीवर, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। सेंटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे आपको 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जा रहा है, जिसके अंदर आपको Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, USB सब कुछ देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको 8 स्पीकर्स का प्रीमियम साउंड सिस्टम मिलेगा बोस का, 4 स्पीकर्स, 2 ट्विटर्स और 2 सबवूफर मिलते हैं आपको। एसी वगैरह को यहीं से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, सारे कंट्रोल्स आपको यहीं पे देखने को मिल जाएंगे। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा जैसे फीचर्स मिल जाते हैं क्रेटा के अंदर। बाकी नेविगेशन वगैरह इसके अंदर मिलेगा। आप चलिए इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको दिखाता हूँ, तो इसको लगा लेते हैं पहले। तो ये देख लो भाई, ऐसा कुछ आपको मिलेगा रिवर्स पार्किंग कैमरा। क्लैरिटी काफ़ी अच्छी सी है, काफ़ी अच्छे से विजुअल हो रहा है। यहाँ पे एसी के वेंट्स हैं, यहाँ पे हैजार्ड का स्विच मिलेगा। और ये सारे बटन आपको जो दिए गए हैं ये टच इंफोटेनमेंट सिस्टम के नॉब वगैरह। नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी के सारे कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट, यूएसबी पोर्ट, यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पोर्ट भी दिया जा रहा है। और ये इसका 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, आप इसको आईवीटी में भी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको व्यू का बटन, मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे 2 कप होल्डर्स, ये इसका आर्मरेस्ट, और इसके अंदर भी आपको काफ़ी डीप स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे ये कूल्ड ग्लव बॉक्स मिल रहा है, स्पेस भी काफ़ी अच्छा सा है। यहाँ पे आपको अच्छा खासा स्पेस, यहाँ पे एम्बिएंट लाइट भी आपको मिलती है। ऊपर आपको ऐसी कुछ फिनिश, यहाँ पे भी आपको सब वूफर दिया जा रहा है। और ये इसका I R V M, यहीं पे आपको ब्लू लिंक वगैरह देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे कोई मिरर नहीं मिलेगा। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे जरूर मिलता है। सेंटर की बात की जाए तो लाइट के कंट्रोल्स मिलेंगे जो कि एलईडी रहने वाले हैं। सनग्लास होल्डर आपको यहाँ पे मिलता है।
और बीच में आपको मिल जाता है पैनोरामिक सनरूफ का बटन। अभी ओपन नहीं हो रही है बिकॉज ऊपर से जो है रैप वगैरह चढ़ा हुआ है। एंड विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगी क्रेटा के अंदर। और इसके अंदर आपको स्टैंडर्ड सिक्स एयरबैग मिलते हैं, फ्रंट में दो कर्टन एयरबैग सीट्स पे, तो सेफ्टी के पर्पज से भी काफ़ी बढ़िया है। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब बात करते हैं इसके safety features और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको ABS with EBD, central locking, power door locks, seat belt warning, traction control, TPMS, vehicle stability control, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं सिक्स एयरबैग। और प्राइसिंग की बात की जाए तो अभी आप देख रहे हैं इसके SX Tech variant को पेट्रोल मैनुअल की बात करें तो पंद्रह लाख पंचानवे हज़ार एक्स रूम और लगभग अट्ठारह लाख बहत्तर हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। ये मैं मैनुअल और पेट्रोल की बात कर रहा हूँ, अगर आप आईवीटी लेते हैं या डीजल लेते हैं तो उसके प्राइसेस जो है थोड़ा सा डिफरेंट हो सकते हैं। तो ये थी Hyundai Creta अपने सेगमेंट की मिड साइज एसयूवी। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताएगा। And special thanks to S S Hyundai Kanpur Lucknow, जिन्होंने मुझसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Hyundai cars, visit this room. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।